दोस्तों, muli ke paraathe तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, बहुत बार खाए होंगे। तो आज मैं आपको अपनी तरह की मूली की रेसिपी बताने जा रही हूँ। बहुत ही बनाने में इजी और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। The Parfect Plate में आपका स्वागत है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक मूली लिए, इसको छील के अच्छे से धो के मैंने कद्दूकस कर दिया है। तो एक मूली को मैंने कद्दूकस कर दिया, उसमें भी थोड़ी सी बचाई थी और एक बाउल में हमें ट्रांसफ़र करना है। ये सारी मूली हमें मूली का पानी बिल्कुल नहीं निकाल देना है। मैंने एक प्याज पतला पतला चॉप करके इसमें डाल दिया है और उसके बाद मैंने एक शिमला मिर्ची डाल दी है और टमाटर मैंने एक डाल दिया है और उसके बाद मैंने एक कप गेहूँ का आटा डाल दिया है और दो चम्मच मैंने बेसन डाल दिया है और उसको हमें अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले हमें सूखे मसाले ऐड नहीं करने हैं, हमें पहले इसको ऐसे ही मिक्स कर देना है और उसके बाद हमें क्या करना है, सूखे मसाले ऐड करने हैं। आधा चम्मच नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर, इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। हमने अभी तक पानी नहीं डाला है, सारे मसाले भी मिक्स हो जाए और हमें इसमें आधा कप पानी डाल देना है। उसके बाद हमें बैटर को अच्छे से मिक्स कर देना है। बैटर हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है, ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है, बैटर हमें एकदम से मीडियम चाहिए। तो उसके बाद हमने, क्योंकि मूली का भी पानी निकलता है, प्याज का भी पानी निकलता है और टमाटर भी थोड़े गीले ही रहते हैं। उसके बाद हमें हरा धनिया डाल देना है चॉप करके, फिर इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। धनिया भी अच्छे से मिक्स हो जाए और हमें बैटर इस टाइप से बनाना है कि कहीं बीच में लंग्स न रह जाए। कोई कोई लंग्स रह जाते हैं तो सूखे सूखे अच्छे नहीं लगते। उसके बाद मैंने एक पैन रखा है जिस पे हमें इसे सेकना है। हमने इसको ऑयल लगा दिया है अच्छे से चारों तरफ और फिर हमने एक एक चम्मच करके इसमें डाल के और अच्छे से फैला दिया है चम्मच की मदद से। मैंने निर्लेप का लिया है तवा, आप चाहे तो कोई भी तवे पे बना सकते हैं, ये कौन से भी तवे पे बन जाता है। और उसके बाद जैसे ही सेक जाए तो हमें इसको पलटा देना है। तो इस टाइप से हमें जैसे पराठे सेकते हैं हमें ऐसे ही सेकना है। और उसके बाद मैं आपको ढक्कन लगा के वो भी बता देती हूँ, वो भी इस टाइप से ही बनता है, कैसे सेकते हैं ढक्कन लगा के। तो ये मेरी रेसिपी बन के तैयार हो गई है। अभी मैं आपको बताती हूँ कि ढक्कन वाला कैसे बनाते हैं। तो पहले मैंने तवे पे तेल लगा दिया था, उसके बाद फिर मैंने एक एक चमच चम्मच करके ये बैटर डाल रही हूँ और उसको अच्छे से फैला देना है और ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए सिम गैस पे पका देना है कि अंदर से भी अच्छे से पक जाएगा। और उसके बाद पाँच मिनट हो गया, अब जैसे ही सेक पक गया है उसे हमें पलटाना है तुरंत। और दूसरे साइड भी हमें ऐसे ही कर देना है ढक्कन लगा के। पाँच से दो मिनट ही पक जाएँगे, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है बनाने में। ये देखिए बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। आप चाहे तो टमाटो सॉस या ग्रीन चटनी के साथ भी आप खा सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है ये। आप और बनने में भी बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो आप बताइए कमेंट करके कि वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। जो न्यू है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, thank you.